पाँच। दसवां सप्ताह। विद्यार्थी का नाम, वहाँ आपको अपना नाम लिखना है। विषय थीम है स्वयं पर भरोसा। शिक्षक शिक्षिका की जगह आपको अपने सर या मैडम का नाम लिखना है। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वच्छ और खुश होंगे। प्यारे बच्चों, जिस प्रकार किसी किताब को उसके वातावरण से नहीं आकार आंकना चाहिए, उसी प्रकार किसी भी प्राणी को उसके रंग रूप से नहीं, परंतु उसके गुणों से पहचानना चाहिए। आइए इस बात से जुड़ी एक कहानी पढ़ते हैं। एक कौवा था जिसका नाम था पिंकू था। वह जब भी अपने आप को शीशे में देखता तो उसे खुद पर बहुत शर्म आती। एक दिन उसने कोयल को गाते हुए सुना। वह भी उसके जैसा मीठा गाना चाहता था। उसने कोयल से संगी, संगीत की शिक्षा लेनी शुरू की, लेकिन कुछ दिन बाद उसकी काव काव से परेशान होकर कोयल ने उसे सिखाने से मना कर दिया। समय बीतता और कोए ने अलग अलग पक्षियों की तरह बनने की कोशिश की। कभी वह मोर से नाच सीखने जाता तो कभी वह चिड़िया से घोंसला बनाना सीखता। नाकामयाबी होने पर वह रोता हुआ उल्लू जी के पास पहुँचा। उसने उल्लू जी से पूछा, क्या मैं इस दुनिया में किसी भी काम का हूँ? सभी पक्षी के पास कोई न कोई हुनर है, पर मुझमें ऐसी कोई बात नहीं। क्यों? अब तब उल्लू जी ने उसे समझाया, प्यारे कौवे, तुम बहुत गलत सोच रहे हो। हर प्राणी को इस धरती पर कोई न कोई कार्य है। कौवे और गिद्ध जैसे पक्षी मरे हुए जानवर को खाते हैं। इससे धरती पर सफ़ाई होती है और कितनी ही बीमारियाँ फैलने से बचती हैं। प्रकृति का संतुलन रख, संतुलित रखने में तुम्हारा बहुत बड़ा हाथ है। अपने बारे में इतनी खास बात सुनने के बाद कौवे को खुद पर गर्व महसूस हुआ और कभी उसने अपने आप को बेकार नहीं समझा। बच्चों, आपका सबसे प्रिय मित्र कौन है? उसका नाम लिखिए। आपको वह किन विषय विशेष गुणों के कारण प्रिय है? अपने विचार शब्दों में लिखिए। तो बेटा देखिए, हमने लिखा है, मेरा प्रिय मित्र रोहित है। वह बहुत होशियार है। वह हमेशा दूसरों की मदद करता है और वह अपना काम हमेशा पूरा पूरा करके लाता है और दूसरों की भी मदद करता है। ठीक है, हमने ये रोहित के बारे में लिखा है। रोहित हमारा बेस्ट फ्रेंड है। आपका जो भी बेस्ट फ्रेंड है आपको उसके बारे में लिखना है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। शिक्षक शिक्षिका के लिए अनुदेश। बच्चों के साथ कार्यपत्रिका के बारे में अवश्य बात कर सकते हैं। अभिभावकों के लिए सुझाव। बच्चों को समझाइए कि हमें खुद पर विश्वास रखना चाहिए और अपने आप को किसी से कम मानकर कभी हार नहीं माननी चाहिए। बच्चों देखो, हमें कभी भी किसी से अपने आप को कम नहीं समझना चाहिए, ज़रूर हमें कोई ना कोई हुनर ज़रूर होता है, बस हमें पहचानने की देरी होती है। जिस दिन हम अपने हुनर को पहचान लेते हैं, हम उसमें कामयाबी हासिल कर लेते हैं। ठीक है, ये थी आज की worksheet. अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।